दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। मेरा नाम Satish Kumar. आज दोस्तों बात करने वाले हैं रियल thought और इमेजिनरी thought के बारे में। दोस्तों, अभी सबसे पहले हम खेत में हैं और खेत में अपने गाँव में आए हुए हैं तो यहाँ पर खेत में आए हुए थे तो सोचे क्या कि बहुत दिन पहले जो डर लगता था आने जाने में, अब जो है कि कहीं भी आने जाने में जो, क्योंकि OCD का विचार को मैंने समझा, मैंने सोचा क्या आज हम उसी बात पे बात करते हैं कि रियल डर, रियल thought और OCD का thought कैसा होता है, उसी चीज़ के ऊपर जो है कि आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, आप ये देख सकते हैं कि रियल thought, अब यहाँ पर समझने का बात है कि रियल thought और OCD thought में अंतर कैसे करें। रियल thought जो कहीं जैसे कि हमें घर से यहाँ आना था, ठीक, हमें घर से खेत आना था, यहाँ पर ये केला का खेत आना था, तो क्या है कि घर से निकले खेत आ गए, ठीक। अब क्या होगा कि इसी बीच में अगर ये हो गया रियल thought कि घर से जो है खेत के लिए बोला गया कि खेत जाना है, मम्मी बोली खेत जाने के लिए, तो यहाँ पर खेत आए जन सब के संग। तो यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर ये था रियल thought. अब क्या है मेरी thought, अब जा रहे हैं खेत, अब अब देखिए OCD का thought क्या होता है, अब जा रहे हैं कुछ नुक्स रोड पर नुकसान हो जाएगा, केला खेत में कुछ हो जाएगा या कुछ नुकसान हो जाएगा, जिस जिस चीज़ से आपको डर लगता है उस चीज़ का नुकसान होने का डर लगने लगे। मतलब OCD thought में आपको कुछ ना कुछ नुकसान जुड़ा हुआ रहेगा, कुछ नुकसान डर दिखाएगा, जिसके कारण से आप क्या करते हैं, चिंता परेशानी में दोस्तों फंस जाते हैं। तो उस दोनों को जो है कि रियलिटी को समझिएगा दोस्तों कि दोनों thought में क्या अंतर है। जो मतलब एक्चुअल जिसमें डर भय नहीं है, जो एक्चुअली thought है, उसमें आपको डर नहीं रहेगा। और क्या होगा, OCD thought में आपको डर जुड़ा हुआ रहेगा दोस्तों, डर जुड़ा हुआ रहेगा, जिसके कारण से आप जो है कि चिंता, घबराहट, परेशानी उससे आपको होने लगेगा। वो आपका OCD का विचार है। तो दोनों को विचार को डिफरेंस करना सीखना होगा दोस्तों, क्योंकि आपको OCD को विचार जो केमिकल इम्बैलेंस के वजह से, जो माइंड में अंदर में जो है कि केमिकल इम्बैलेंस होते हैं, उसके वजह से वो विचार आपको आते हैं दोस्तों, उसकी वजह से आप परेशान होते हैं, जिसके कारण से क्या होता है कि आपको चिंता घबराहट होती है। अब इस चीज़ को जो घबराहट वाले विचार हैं उसको आपको इग्नोर करना पड़ेगा दोस्तों। और पहचानने का नियम क्या है दोस्तों कि सीधा सीधा उसमें नुकसान होने का जो जुड़ा हुआ रहेगा वो OCD का thought है। जो इमेजनरी नुकसान होने का डर आपको माइंड में इमेज दिखाता होगा कि इस तरह का नुकसान हो जाएगा, ये कुछ हो जाएगा, लेकिन जबकि उसका पैर हाथ कुछ नहीं है, वो सिर्फ ऐसे डराने के लिए है दोस्तों। उसको देखेंगे कि आप जो हैं, जो मन में घबराहट चिंता जो उत्पन्न करती है, वो सारा thought आपका दोस्तों OCD का है।
जो आपको मन में जैसे रिलीजियस OCD में भगवान के बारे में आता है, भगवान कुछ कर दे नुकसान, का है, कौन आ रहा है, निगेटिव विचार आ रहा है ना, जो आपको फीलिंग निगेटिव दे रहा है ना, जिसके कारण से वो OCD का विचार है। भगवान के सामने में कौन, सब तो जाते हैं अच्छा से पूजा पाठ करने के लिए, पूजा पाठ करते हैं और चले आते हैं, जो चीज़ मांगने को होता है मांगते हैं, फिर चले आते हैं, और क्या। लेकिन उसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। लेकिन दिक्कत कब आती है, जब आपको आपके मन के द्वारा, आपके मन के द्वारा नेगेटिव विचार आता है, तब जाकर के वो दिक्कत आपके सामने खड़ी होती है दोस्तों। इस चीज़ को समझना है कि जो भी आपको नुकसान होने का भय ऑटोमेटिक मन में विचार आए, वो विचार आपका OCD का विचार है। रियल विचार और OCD के विचार में डिफरेंस यही है कि रियल विचार आपको डराएँगे नहीं, वो आपको जो है कि आपकी सुरक्षा के लिए है। जैसे रियल विचार मान लेते हैं डरावना वाला, बस आ रही है, आप सड़क पे जा रहे हैं तो एक कदम आपको जो है कि अपने साइड तरफ आ जाना चाहिए, बगल हो जाना चाहिए, राइट अपने लेफ्ट साइड में जो है कि आपको जो है कि बगल हो जाना चाहिए। तो मतलब क्या चीज़ आपको क्या वहाँ पर जो है कि वो, वो डर, वो चिंताएँ आपके लिए अच्छी है। अब एक डर है जो कि किसी कोई चीज़ हुआ ही नहीं है, ना होने वाला है, उस चीज़ के बारे में डर दिखा रहा है, वो डर आपके लिए जो है कि भयानक है। उस चीज़ को, वो OCD का विचार है, जिससे कि आपको बार बार डर रहे हैं, बार बार जो है कि इमेजिनरी ख्याल आ रहे हैं, तो ये चीज़ आपका OCD का विचार है। तो दोस्तों आज आप समझे हैं कि समझे होंगे कि रियल विचार और OCD का विचार में OCD का विचार अपने आप आएगा, मतलब कि आपको अपने आप नुकसान होने का डर भय सताएगा, तो वो OCD का विचार है। और अपने आप कुछ निगेटिव विचार आएगा उसमें, तो वो OCD का विचार है दोस्तों। तो समझ में आया होगा दोस्तों कि OCD का विचार के लिए समझने के लिए क्या है कि नुकसान होने का, कुछ चिंताएं, घबराहट, किसी के बारे में जो है कि निगेटिव विचार आने का, और कुछ उसके बारे के लिए कि इमेज बनना माइंड के अंदर, इमेज बनने के साथ साथ आपको घबराहट, चिंता, परेशानी होना, ये आपके OCD का विचार है। तो जैसे हम खेत में हैं तो बहुत सारे लोगों को खेतों आने में भी डर लगता होगा, कोई गांव से बिलोंग करते, कोई शहर से बिलोंग करते होंगे। गांव के बहुत लोग जाके शहर में रहते हैं, तो वो लोग गांव में आते हैं तो वो लोग अपने खेत उत जाते होंगे। तो, तो आप लोगों को गांव में अगर किसी जाने में डर लगता है तो दोस्तों खेत डर खेत में नहीं है, डर जो है कि माइंड के अंदर चलते रहता है, तो वहाँ, वहाँ डर है। तो ये चीज़ जो है कि समझना है दोस्तों कि नहीं क्या होता है कि खेत में क्या, खेत खेत से कोई प्रॉब्लम नहीं, खेत के बारे के अंदर जो विचार चल रहा होता है, जो घबराहट चल, जो इमेज बन रहा था, जो फीलिंग बन रहा था, जो नेगेटिव घबराहट चल रही होती है, वो प्रॉब्लम है। उसमें जो है कि आपको डर को समझ ठीक करना होगा और OCD को विचारों को आपको इग्नोर करना होगा। जब आप लगातार इग्नोर करेंगे, बार बार इग्नोर करेंगे, तो वो धीरे धीरे वो विचार आपको परेशान करना बंद करने लगेंगे। तो आज आज वीडियो में आप, हमें उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया हो कि रियल विचार और OCD का विचार क्या है। तो आप OCD को विचार को दोस्तों इग्नोर करेंगे, उसको वैल्यू नहीं देंगे, तो देखेंगे धीरे धीरे आप में जो है कॉन्फिडेंस बढ़ना चालू हो जाएगा। नहीं तो आपका आत्मविश्वास कर देगी OCD के thought, आत्मविश्वास धीरे धीरे आपका कम होने लगेगा दोस्तों। तो आप जितना ज़्यादा इग्नोर करेंगे, जितना ज़्यादा उसके बारे में रियलिटी जानेंगे, तो देखेंगे धीरे धीरे आपका OCD जो है कि OCD से आप धीरे धीरे ऊपर उठने लगेंगे, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ने लगेगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों, आप कमेंट में मुझे लिख के बताइए। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ नंबर आप हमसे बात भी कर सकते हैं। Thank you friends, wish you wealth, be happy.